हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में Korean Style Fried Chicken बनाने की बहुत ही ज़बरदस्त और सिंपल सी रेसिपी। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान है इसको बनाना और बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ में ये बनकर तैयार होती है। चलिए कैसे बनाना है इसको सीख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम बोनलेस चिकन पीसेस लिया हुआ है और इसमें मैंने 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डाली है। इसमें साथ में मैं 1 टेबल स्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और साथ में हाफ टी स्पून काले मिर्चों का पाउडर ले रही हूँ, यानी कि ब्लैक पेपर। अभी हाथों से सारे मसाले जो हैं चिकन में अच्छे से मिला देने हैं और मिलाकर इसको हमें आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। तो बस इस तरह से इसमें ये मसाले लगाएं, लिड से कवर करें और साइड पे कहीं पे रख दीजिए। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें एक फ्लावर मिक्स तैयार करना है, जिसके लिए एक प्लेट में आप क्या करें कि half cup all purpose flour ले लीजिए और इसमें आप एक कप कॉर्नफ्लावर डालिए। इन दोनों को इस रेशियो में मिलाना है और दोनों को बहुत अच्छे से मिक्स कर कर इसे स्प्रेड कर लेना है। अब जब ये मिल गई है, मिक्स हो गई है, तो आपको मैरिनेट कर कर रखा हुआ एक एक चिकन पीस लेना है और इस फ्लावर मिक्स में डाल देना है। जब इस तरह से आपने डाल दिया तो अब हाथों को क्या करें कि आप इस तरह से जो फ्लावर है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिए, चिपका दीजिए, जिससे क्योंकि चिकन में इसके मॉइस्चर होते हैं वो ईजिली कोट हो जाती है और इस फ्लावर में ये बहुत अच्छे से कोट होकर इसको बाइंड मिल जाता है। तो देखिए मैंने सारे इसी तरह से कर लिए हैं और एक एक को मैं अच्छे से दबा दबा कर इस फ्लावर में डाल रही हूँ और ये इस तरह से रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे अब जब नेक्स्ट स्टेप में ये रेडी हो गया तो हमें एक कढ़ाई लेनी है जिसमें हमें ऑयल गरम कर लेना है और इस ऑयल को हमें बहुत अच्छा गरम कर लेना है। जब ये ऑयल मीडियम हॉट हो गया तो इसमें हमें एक एक कर कर ये चिकन पीसेस डालने हैं जिसको हमने फ्लावर में कोट करी है और बस इस तरह से डाल देनी है। क्योंकि फ्लेम मीडियम है, जैसे ही चिकन पीसेस डालेंगे आप फ्लेम हाई कर दीजिएगा और फ्लेम हाई कर कर बस एक दो मिनट आप इसको फ्राई कर लीजिए और उसके बाद में इसको निकाल लीजिए। देखिए मैं इस तरह से स्टर करती जा रही हूँ, इसके ऊपर हल्का हल्का सा कलर आने लगा है और अभी भी फ्लेम मीडियम की हुई है मैंने। बस यहाँ पे हल्का सा हमें फ्लेम हाई करना होता है, टेम्परेचर जो है सारा डालते हैं तो डाउन हो जाता है इसीलिए। और बस इसको एक दो मिनट फ्राई कर कर फ़ौरन सारा निकाल लेना है। इस तरह से यहाँ पे हम लोग इस चिकन को फ्राई करेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और यही रेसिपी में इसी तरह से इस चिकन को फ्राई किया जाता है। तो देखिए दो बैचेस में मैंने स्ट्रेनर से निकाल लिया है और अब जो बचा हुआ चिकन था उसको भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। मीडियम फ्लेम पे एक दो मिनट तक फ्राई कर लीजिए और जब सारा चिकन फ्राई हो गया तो इस तेल को दोबारा हमें गर्म कर लेना है। एक्सट्रीमली हॉट हो जाना चाहिए ये। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, स्मोकिंग हॉट हो जाए, तो इसमें आप दोबारा दो दो बैचेस में कर कर इस चिकन को रीफ्राई कर लीजिए।
इस तरह से ये चिकन अंदर से बहुत ही जूसी बनेगा और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और क्योंकि Korean Style Fried Chicken बना रहे हैं तो उसमें यही प्रोसेस अप्लाई होता है। दो बार चिकन को फ्राई करते हैं, एक बार मीडियम फ्लेम पे और सेकंड टाइम में हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी ये। तो इस तरह से सारे चिकन जितना बैचेस में आ रहा है उतना डालकर इसको दो तीन बार स्टर कर दीजिए, फ़ौरन ही इसके ऊपर गोल्डन सा कलर आ जाता है और चिकन बहुत जल्द फ्राई हो जाता है। यहाँ पे अगर आपको इस चिकन को समझ में नहीं आ रहा कैसे फ्राई करना है तो इस चिकन के थोड़े थोड़े मॉइस्चर जो है ना, उनकी वजह से इसके जूसेस जो रहते हैं तो छींटे आने लगती हैं, आवाज़ आने लगती है। तो आप समझ जाइएगा कि ये चिकन जब आवाज़ नहीं आ रही है तो ये चिकन बिल्कुल फ्राई हो गया है, प्लस कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो ये दो साइन है जिससे आप पकड़ सकते हैं कि चिकन कब तक फ्राई करना है और किस हद तक फ्राई करना है। तो अब जब चिकन बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है, इसके ऊपर गोल्डन सा मार्क्स आ गया है तो इसको मैं स्ट्रेनर से निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे अब हमारा चिकन बिल्कुल फ्राई हो चुका है, इसको स्ट्रेनर पे निकाल लेती हूँ मैं और किसी प्लेट में निकाल कर साइड पे कर लूँगी। इसी तरह से हमें सेकंड बैच को भी इसी तरह से फ्राई कर लेना है। तेज़ आंच पे सेम प्रोसेस को अप्लाई करते हुए हमें इसी तरह से इस चिकन को भी फ्राई कर लेना है। जैसे ही एक दो मिनट होगा फ़ौरन इसके ऊपर कलर आने लगेगा और बिल्कुल इसका कलर ब्राउन होने तक एक जैसा कलर आ जाए तब तक फ्राई कर लेंगे। तो ये दो बैचेस हमारे फ्राई होकर रेडी हो गए हैं और बहुत प्यारा गोल्डन सा कलर आया है। अभी हमें इसकी सॉस प्रिपेयर करनी है, जिसके लिए एक फ्राइंग पैन ली है मैंने और इसमें मैं दो टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। ये ऑयल जब गर्म हो जाएगी तो इसमें मैं दो टीस्पून डालूँगी गार्लिक, जिसको मैंने चॉप कर लिया है। बिल्कुल फ्रेश है ये गार्लिक क्लोव्स मैंने पाँच छः पीस ली, जिसको मैंने चॉप कर लिया है। अभी यहाँ पे फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे एक दो मिनट तक इसको सौते कर लेंगे, जिससे ये जो गार्लिक है इसका कलर बहुत प्यारा गोल्डन हो जाएगा और इसकी बहुत अच्छी भुनने की खुशबू भी आ जाएगी और ऑयल में इसका फ्लेवर चला जाएगा। इस पॉइंट पे अभी हम फ्लेम सिम कर देंगे और इसमें हमें डालनी है टमाटो केचप, जो कि मैंने डाली है दो से तीन बड़े चम्मच। इसके साथ ही इसमें मैं रेड चिली सॉस डाल रही हूँ और बिल्कुल थोड़ा सा मैं यहाँ पे सोया सॉस डाल रही हूँ। ये सारी चीज़ें डालने के बाद में इसको अच्छे से मिला देंगे। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि यहाँ पे जो कोरियन बनती है, जो कोरियन फ्राइड चिकन है, उसमें गोचुजैंग पेस्ट पड़ता है। अगर आपके पास में वो हो तो आप वो डाल सकते हैं, नहीं तो इसका बेस्ट सब्सटीट्यूट यहाँ पे रेड चिली सॉस और टोमेटो सॉस डालकर मैं बना रही हूँ, उससे भी बहुत अच्छा मज़े का लगता है। तो आप चिकन डालकर इस सॉस में हमें इसको बिल्कुल अच्छे से कोट कर देना है और कोट करने के बाद में इसके ऊपर एक अच्छा ग्लेज आ जाता है, एक अच्छी शाइन आ जाती है, जिससे ये बहुत ही चटपटा मज़ेदार सा हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आप कोरियन स्टाइल कुकिंग के फ़ैन हैं और आपको कोरियन फ्राइड चिकन पसंद है तो आप ये कोरियन स्टाइल फ्राइड चिकन मेरे मेथड से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये बहुत अच्छा लगेगा। बहुत ही मज़े का लगता है, बहुत टेस्टी है और बहुत अच्छा सा फ्लेवर है इसमें।
तो I hope friends आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप भी मेरी ये Korean Style Fried Chicken की रेसिपी एक बार घर पे बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, आपको बहुत अच्छी लगेगी। कैसी लगी रेसिपी आपको मेरी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर से रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की लेटेस्ट रेसिपीज मेरे चैनल पे भी है, तो एक बार जाएँ चैनल विजिट करें, वहाँ पे कुछ अच्छा नया आपको ज़रूर मिलेगा। अगर से आपको मेरे चैनल पे कुछ और भी रेसिपीज़ चाहिए तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी रेसिपी शेयर करूँगी, बनाऊँगी और आपके साथ में उसकी रेसिपी शेयर कर कर जल्द ही जल्द ही लाऊँगी। तो उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। एक बार वीडियो को प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ साथ में जो बेल नोटिफिकेशन का आइकन है उसको भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा, उससे मेरे वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट, सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचेगी। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.